Hello guys, as soon as I become a quasi sage, I was summoned by the Empress के एपिसोड 39 में आप सभी का वेलकम। आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करना मत भूलिएगा। और जो मैंने आपके लिए बैकअप चैनल बनाया है टॉप manga explains, उसको भी जाके सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैंने उस पर भी एक नई मांगा स्टार्ट करी है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इसको देखने के बाद में उस पर चेकआउट जरूर करिएगा। इसी के साथ अब चलते हैं आगे। एपिसोड की शुरुआत में हमको दिखाया जाता है जहां पर एम्परर के जायंट घोस्ट के साथ में अपने हीरो की फाइट होती है और लास्ट एपिसोड में वो लड़कियों के इंस्ट्रूमेंट को ट्यून करने वाला होता है। तो वो उन लड़कियों के इंस्ट्रूमेंट को ट्यून करने से पहले वो उनके चारों तरफ एक प्रोटेक्टिव बैरियर बना लेता है, जिस चीज के कारण अंदर वो किस हिसाब से, कितने एंगल से और कितने पोज लगा के किस किस के साथ कितनी ज्यादा बार कर रहा है किसी को पता ना चले, जिस कारण से उसने एनर्जी बैरियर लगा दिया होता है। उस बैरियर को देखने के बाद में वहाँ पे एक सर्वेंट को दिखाते हैं जो कि पिनियांग के राजा से घबराते हुए कहता है, माय लॉर्ड, एनिमीज का सेक्ट हार गया है, तो वहाँ पर होली लोग जीतने के बाद में बाहर क्यों नहीं आए हैं? उसकी बात सुनने के बाद में पिनियांग के राजा वहाँ पे स्माइल करते हुए कहते हैं, एनर्जी बैरियर को बना दिया गया है और मुझे लगता है कि जो हमारी मैजेस्टी है वो बहुत सुरक्षित और सही है, इसलिए आपको शांति से इंतजार करना चाहिए और देखना चाहिए कि आगे क्या होने वाला है। पिनियांग के राजा ने जैसे ये चीज बोला होता है तभी उस बैरियर के अंदर से कुछ शेडो उसको बाहर की तरफ आते हुए दिखता है, जिसको देख के वो थोड़ा शॉक्ड हो जाता है। और हमको पता चलता है ये कोई और नहीं प्रिंसेस पियांग होती है, जिनकी हालत बहुत ज्यादा अस्त व्यस्त हो चुकी होती है। उनकी बॉडी स्ट्रक्चर को देखने के बाद में लग रहा है कि जो प्रिंसेस पियांग है उनकी बॉडी बुरी तरह से ढीली हो चुकी है। जैसे पिनियांग के राजा अपनी बेटी को देखते हैं तो वहाँ पे चिल्ला के कहते हैं, मेरी बच्ची। और प्रिंसेस पियांग अपने फादर को सामने देख के थोड़ा सा शॉक्ड हो जाती है और फिर वो भी कहती है, अरे पापा आप यहाँ? और फिर वो भागकर अपने फादर के पास चली जाती है और उनके पास जाकर स्माइल करते हुए उनसे कहती है, पापा क्या आप मुझे लेने के लिए यहाँ आए हैं? जो उसके फादर होते हैं वो वहाँ पर हंसते हुए उससे कहते हैं, ऐसा है बकवास करना बंद करो, अंदर क्या हो रहा है पहले मुझे ये बताओ, क्या आपकी एम्परर अभी भी अंदर है? पिनियांग के राजा ने जैसे ये चीज बोला होता है तभी हमको एक पैर दिखाते हैं जो बैरियर के बाहर आ रहा होता है और फिर हमको पता चलता है ये तो वर्जिन सेक्ट की तीनों लड़कियां होती हैं जिनकी हालत बहुत ज्यादा बुरी होती है। मुझे देखने में ऐसा लग रहा है जैसे कि अपने हीरो ने इनके इंस्ट्रूमेंट को कुछ ज्यादा टाइम देके ट्यून करा है दोस्तों, जिस कारण से ये तीनों की तीनों बहुत ज्यादा बेहाल होती हैं, बहुत ज्यादा ब्लश कर रही होती हैं। और लिंग यान के तो इतने बुरे हाल होते हैं कि वो ढंग से चल भी नहीं पाती है। उसकी दोनों सिस्टर्स उसको सहारा देकर बाहर ला रही होती हैं। लिंग यान को देखने के बाद में वहाँ के जो ऑफिसर्स होते हैं उनमें से एक चिल्ला के कहता है, अरे वो तो वर्जिन सेक्ट से है जिसने हमारे ऊपर हमला किया था। पिनियांग के राजा जब उन्हें देखते हैं तो वो भी गुस्सा जाते हैं और तभी चिल्ला के कहते हैं, उन्हें खत्म कर दो।
लिंग हियान पिनियांग के राजा की ये बात सुनने के बाद में वहाँ पे कांपते हुए और ब्लश भी कर रही होती है दोस्तों। और क्यों कांप रही है ये तो आपको मालूम ही होगा। और वहीं पे कहती है, कुछ लोगों का एक छोटा सा ग्रुप जो दूसरे लोगों की कमजोर होने के सिचुएशन का लाभ उठाना चाहती है। लिंग हियान की ये बात सुनने के बाद में जो पिनियांग के राजा होते हैं वो उसकी पावर को फील करते हुए थोड़ा शॉक्ड हो जाते हैं और उनके पसीने भी आ रहा होता है और उनको पसीना भी आ रहा होता है। और तभी वो मन में सोचते हैं, अरे ये क्या, उनकी जो ऑरा है, उनकी ऑरा पहले से बहुत ज्यादा कम क्यों हो गई है और वो इस समय की सिचुएशन को कंट्रोल नहीं कर सकती, क्या वो सब इतनी गंभीर रूप से घायल हो सकती हैं? और दोस्तों आप समझ सकते हैं अपने हीरो ने कितनी ज्यादा मेहनत करी है। जब पिनियांग के राजा इस बारे में बात कर रहे होते हैं तभी दिखाते हैं हमको वो प्रोटेक्टिव बैरियर फिर से एक्टिवेट होता है और उसके अंदर से इस बार एम्परर लुओ वेई, जनरल यान और गवर्नर हुआंग यान निकलती हैं। जब वहाँ पर सारी सेना अपने एम्परर को देखती हैं तो वहाँ पे ग्रीट करते हुए चिल्ला के कहती हैं, हमारे एम्परर अमर रहे, हमारी एम्परर अमर रहे, हमें विश्वास नहीं हो रहा कि हम अपने एम्परर की पावर को बढ़ते हुए देख रहे हैं। जब लिंग हियांग वहाँ पे लुओ वेई को देखती है तभी वो गुस्सा जाती है और तभी ब्लश करते हुए चिल्ला के कहती है, लुओ वेई तुम बेशरम कमीनी औरत। उसकी बात सुनने के बाद में लुओ वेई पलट के उसकी तरफ देख के कहती है, पुराने समय से ये सब एक राजा का था जो अपने जनरल के लिए ढोल बजाया करता था। अगर लिनके के दुश्मन के खिलाफ बड़ी कामयाबी हासिल की है तो मैं उनका समर्थन क्यों ना करती। लुओ वेई की ये बात सुनने के बाद में लिन हुआ वहाँ पे बहुत ज्यादा गुस्सा जाती है और तभी वहाँ पर गुस्से के कारण चिल्ला के कहती है, लुओ वेई मैं तुमसे लड़ूंगी। उसको इस तरह से गुस्साते हुए देखकर जो सकूरा होती है वो अपनी सिस्टर के पास आकर उसको गले लगा लेती है, उसको पकड़ लेती है और हंसते हुए कहती है <laughs> तुम चिंता मत करो, यहाँ पर अब हर कोई लड़की एक ही नाव में सवार है, हमें पहले सेट में लौटना होगा। सकुरा की ये बात सुनने के बाद में लुओ वेई को दिखाते हैं, वो वहाँ पर उन लोग को जाते हुए देखकर बाय करते हुए कहती है, ओके बाय, हम लोग फिर मिलते हैं किटी पार्टी में। क्योंकि दोस्तों जब इतना बड़ा हरम होगा तो डेली किटी पार्टी होगी। उनके वहाँ से जाने के बाद में हमें एम्प्रेस यूनर को दिखाया जाता है, जिनको कुछ दासियां उनके सिंहासन को वहाँ पे लाद के ला रही होती हैं और तभी वहाँ पर बड़े मस्त अंदाज में अपनी लल्लन टाप मस्त रापचिक एम्प्रेस वहाँ पे लेटे हुए बड़ी अदाओं के साथ कहती है, आ, मैं अब बूढ़ी हो गई हूँ और इतने लंबे समय से इतना सब कुछ करना मेरे लिए बहुत ज्यादा हो गया है, जिस कारण से मैं थक गई हूँ अब, तो इसलिए अब मैं आराम करने के लिए वापस जा रही हूँ। एम्प्रेस यूनर की तरफ देखकर लुओ वेई को दिखाते हैं, वो उनको घूर के देख रही होती है और तभी अपने मन में सोचती है, अरे बुढ़िया तू ही वो पहली औरत थी जो सबसे पहले खुशी के मारे चिल्ला रही थी कि मैं पहले जाऊंगी, मैं पहले जाऊंगी, मैं घोड़े की सवारी करूंगी, और अब बोल रही हो कि मैं बहुत थक गई हूँ। इस बात को मन में सोचने के बाद में लुओ वेई एम्प्रेस यूनर से बोलती है, आपकी इतनी ज्यादा कड़ी मेहनत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद माँ, और हम लोग फिर से मिलते हैं। और वहाँ पर इतने ढेर सारे अपने सोल्जर्स को देखने के बाद में जो एम्परर लुओ वेई होती है वो आगे बढ़ते हुए उन सबसे कहती है, तुम सारे लोग प्लीज यहाँ से अब चले जाओ, जो हमारा होली कैपिटल है पहले से बहुत ज्यादा परेशानी में है, जिस कारण से उसे अपने लोगों की पावर की बहुत जरूरत है। एम्परर की ये बात सुनने के बाद में जो वहाँ पे उनके सोल्जर्स होते हैं सभी चिल्ला के कहते हैं, हाँ हम समझ गए हैं, हम जा रहे हैं।
उन सोल्जर्स के जाने के बाद में पिनियांग के राजा अपनी एम्परर लुओ वेई के पास आकर उनसे कहते हैं, मेरे पास एक बात है जिस पर मैं कमांडर लिनके के साथ में चर्चा करना चाहता हूँ और मुझे नहीं पता कि वो कहाँ है। पिनियांग के राजा की ये बात सुनने के बाद में जो एम्परर लुओ वेई होती है वो एकदम से शॉक्ड हो जाती है और तभी अपना मुंह फेरते हुए दूसरे साइड में देख के कहती है, आप उनके बारे में चिंता ना करें, वो शायद बहुत ज्यादा थक गए हैं क्योंकि वो बहुत समय से सो नहीं पाए हैं। लुओ वेई के ये कहने के साथ में हमारा सीन सीधे शिफ्ट होकर अपने हीरो के ऊपर आ जाता है दोस्तों, और हमें दिखाया जाता है अपने हीरो की हालत बहुत ज्यादा बेहाल हो चुकी होती है। उसने अपने औजार को इतना ज्यादा चलाया होता है, इतना ज्यादा चलाया होता है कि उसका औजार बुरी तरह से बेकार हो चुका होता है, जिसका इफेक्ट आप उसकी बॉडी पर भी देख सकते हैं कि एक साथ अपने हरम में आठ आठ लड़कियों को संभालना कोई आसान काम नहीं होता है। अपना हीरो वहाँ पर बिल्कुल एक चुसा आम बन जाता है और उसके बारे में लुओ वेई बताती है, लिन के अब वहाँ पर सो रहे हैं। लुओ वेई पिनियांग के राजा से कहती हैं, अगर आपको कोई जरूरी बात है तो आप वो मुझे बता सकते हैं। एम्परर की बात सुनने के बाद में जो पिनियांग के राजा होते हैं वो वहाँ पर बड़ी चिंता करते हुए बताते हैं, कैपिटल सिटी में इतना ज्यादा बदलाव होने के कारण ड्रैगन की ऑरा को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाया है। स्टार्टिंग में सिक्स रेलम के ऊपर के जो वॉरियर थे कैपिटल में एंटर नहीं कर सकते थे, लेकिन अब जबकि सील अब ढीली हो गई है, मुझे डर है कि दसवें रिल्म के ऊपर के सभी वॉरियर कैपिटल में आसानी से प्रवेश कर सकेंगे। पिनियांग की राजा की ये बात सुनने के बाद में जो हमारी लुओ वही होती है वो बहुत ज्यादा घबरा जाती है, शॉक्ड हो जाती है और तभी चिल्ला के कहती है, क्या ये क्या बोल रहे हैं आप? अगर ऐसा है तो जल्दी जाओ और डॉक्टर को बुला के लाओ। फिर हमारा सीन शिफ्ट हो जाता है और हमको एक बहुत खूबसूरत कमरा दिखाया जाता है, जिस कमरे में दो डॉक्टर खड़े होके आपस में बात कर रहे होते हैं और हमको पता चलता है वो दोनों जो डॉक्टर होते हैं वो अपने पेशेंट मतलब अपने हीरो को देखकर उसकी कंडीशन के बारे में बात कर रहे होते हैं। तभी अपने हीरो को दिखाते हैं वो बुरी तरह से चुसा आम और ज्यादा सूख चुका होता है क्योंकि वहाँ पर उसने आठ आठ लड़कियों के इंस्ट्रूमेंट को टोन करा होता है। और तभी डॉक्टर उसको देखते हुए कहता है, उसकी जो कंडीशन है मुझे देखने में लगता है कि अब वो जल्दी मरने वाला है। उसकी बात सुनने के बाद में दूसरा डॉक्टर बोलता है, तुम बेकार की बकवास बात करने की हिम्मत मत करो। उन डॉक्टर की ऐसी बात सुनने के बाद में जो हमारी लुओ वेई होती है वो बेचारी चिंता करते हुए उनके पास आ जाती है और उसके पसीने भी आ रहे होते हैं। और तभी अपनी लुओ वेई उन डॉक्टर को खुल के बताती है, कमांडर लिनके ने एक दिन में 300 राउंड तक उस होली मैडन और चुड़ैल के साथ में जमकर लड़ाई की और अपने हथियार की बहुत ढेर सारी ऊर्जा को खत्म कर दिया। क्या अब इनके साथ में कुछ और हो सकता है? अब दोस्तों मैं तो हल्का फुल्का सोच रहा था, यहाँ तो 300 राउंड की बात आ गई है, वो भी एक दिन में। मतलब दोस्तों 300 साल की कसर उसने एक दिन में पूरी कर ली। उन डॉक्टर की ये बात सुनने के बाद में हमको दिखाया जाता है एक व्यक्ति बहुत ज्यादा तेजी से आगे बढ़ते हुए कहता है, हटो, हटो सब, हट जाओ मेरे सामने से। और हमको पता चलता है ये कोई और नहीं, वही बूढ़ी मोंग होती दोस्तों। वो बूढ़ी मोंग अपने हीरो को बहुत हवस भरी नजर से देखते हुए कहती है, कुछ ज्यादा चोटें लगने के कारण ये बेचारी बूढ़ी मोंग आपके साथ उस बैरियर के अंदर मजे करने से चूक गई। आखिरकार तब भी देखो डार्लिंग, मैं वापस आ गई हूँ, चलो जल्दी आओ तुम। हमारे सिंगुन टेम्पल के कमाल की सब कुछ सही करने वाली स्किल की तुलना कौन सा एम्पायर का डॉक्टर कर सकता है। उस राल चुवाती बूढ़ी मोंग की बात सुन के जो अपनी लुओ वेई होती है वो वहाँ पर बहुत ज्यादा एक्साइटेड होते हुए कहती है, क्या इसका मतलब आपके पास इसका इलाज करने का कोई तरीका है मास्टर? लुओ वेई की ये बात सुनने के बाद में वो अपनी राल को अपनी जुबान से पोंछते हुए आगे की तरफ बढ़ रही होती है और उससे कहती है, हाँ बस मुझे परेशान मत करना। और लिनके के एकदम क्लोज जाकर उससे कहती है, मेरी जान लिनके, तुम बिल्कुल मत घबराओ, तुम बस मेरा वेट करो, जब तक ये मासूम नन एक हाथ से दूसरे व्यक्ति को ना उठा ले तब तक मैं अपने इस स्किल को बिल्कुल भी नहीं रोकूंगी। चलो ठीक है, शुरू करते हैं। और ये कहने के साथ में दोस्तों हमें दिखाया जाता है वो नन अपनी आंख बंद करने के साथ में ही अपने हीरो की तरफ उसको खूब अच्छे से चुम्मी करने के लिए, पप्पी लेने के लिए आगे बढ़ रही होती है। जैसे उस होली नन ने अपने हीरो को बुरी तरह से पप्पी ली होती है, अब पता नहीं दोस्तों कौन सा एंगल क्या आजमाया था उसने, लेकिन अपने हीरो की आंख वहां पे तुरंत खुल जाती है। और जैसे अपने हीरो की आंख खुलती दोस्तों, वो तुरंत अपने बिस्तर से खड़ा होता है और वहां से तुरंत टेलीपोर्ट हो जाता है। ऐसे सोनिक स्पीड में वर्क होने के कारण लोगों को कुछ समझ में नहीं आता है, वो उसके प्रेशर के कारण अपने आप को संभाल रहे होते हैं। और दोस्तों हमें दिखाया जाता है अपना हीरो वहां पर अपनी स्पीड को यूज करते हुए उस कमरे का ऊपर का पोर्शन पूरा तोड़ता हुआ सीधे हवा में निकल जाता है, आसमान में निकल जाता है और ऊपर जाकर चिल्ला के कहता है, आह धिक्कार है, आखिरकार मैं इस खड़ूस बेकार बुढ़िया को कैसे भूल गया, मैं वापस आऊंगा बुढ़िया। और ये कहने के साथ में ही वो वहां पर सुपरमैन के तरीके दोस्तों, जैसे सुपरमैन धूप लेने के बाद में मस्त चमक जाता है, अपना हीरो भी वहां अपनी पावर को रिचार्ज करने के साथ में चमकता हुआ नीचे आ रहा होता है। और वहां पर उस रूम में दोबारा वापस आने के बाद में वो अपनी पावर को वहां पर रिलीज करते हुए, मतलब बोले तो सुपरमैन के तरीके दोस्तों दोबारा से ड्यूरासेल की बैटरी अपने पिछवाड़े में डाल के रिचार्ज होके वापस आ गया होता है। और तभी वहां पर आकर बड़े कूल अंदाज में कहता है, मैं अकेला लिन के लंबे समय तक उनके साथ टिका रह सकता हूँ और अपना अकेलापन दोबारा पैदा नहीं कर सकता। और इस बार अपनी मास्टर की पावर की मदद से आखिरकार मुझे पता चल गया है कि गोल्डन ड्रैगन के कॉन्ट्रैक्ट की सीमा को कैसे तोड़ना है। हेलो गाइस, आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करना मत भूलिएगा। और जो मैंने आपके लिए बैकअप चैनल बनाया है उसको भी जाकर सब्सक्राइब कर लें। और इसी के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you for watching my video, love you all.
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, be more closer now, waiting for.